हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? तो ये आज हमारी सीरीज़ नंबर सेकंड, मैं सीए उत्कर्ष गर्ग आपके पास लेकर आया हूँ आज। इसमें जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं coding and decoding and odd man out series, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसमें हमने जो इससे पहले सीरीज़ डिस्कस करी थी, नंबर सीरीज़ हमने पूरी कंप्लीट कर ली, वन से आपका आई थिंक थर्टी क्वेश्चंस तक हमने कंप्लीट कर लिया था। आज जो हम करें कैरी आउट करेंगे थर्टी वन से लेकर आपका लास्ट तक, ओके। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं हमारा क्वेश्चंस जो कि अनसॉल्व सीरीज़ का हमारा चल रहा है, हमने थर्टी तक कर लिया था, ठीक है। तो थर्टी इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, अगर मैं आपको बताऊं तो जैसे कोडिंग डिकोडिंग में मतलब क्या होता है, हमारे को एक कोड दे दिया जाता है, उसमें से जो रिलेशन बनता है उसको हमारे को नए कोड में अप्लाई करना होता है, जिससे हमारे को एक नया रिजल्ट मिल जाता है, ठीक है। तो जैसे अब इस कोड में हमारे को दे रखा है कि मद्रास का code N B E S B T दे रखा है, तो आपको आपसे वो पूछ रहा है कि दिल्ली का कोड क्या होगा। तो दिल्ली का कोड क्या होगा, सबसे पहले हमारे को एक रिलेशन देखना पड़ेगा। तो अगर हम देख रहे हैं फ्रेंड्स, जैसे कि थोड़ा सा अल्फाबेटिकली आपको नॉलेज होनी चाहिए, एम के बाद क्या आता है एन, ए के बाद क्या आता है बी, डी के बाद क्या आता है ई। तो मतलब आप कहीं ना कहीं देख रहे हैं M N A B D E R S A B S T. तो कहीं ना कहीं मतलब अगर हम जब दिल्ली का वर्ड बनाएंगे तो उससे भी आगे उसी का एक एक शब्द अल्फ़ाबेट ले लेंगे, प्लस वन हो रहा है। तो इसी लॉजिक को अगर हम दिल्ली पर लगाते हैं तो क्या आता है, डी के बाद ई, ई के बाद एफ, एल के बाद एम, एच के बाद आई, आई के बाद J, E F M I J. क्या ये वाला कोड हमारे पास अवेलेबल है? E F M I G, E F M I G मतलब बी क्वेश्चन ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। चलिए thirty two, if Raman is written as, अगर रमन को हमने one two three two five लिखा है, दिनेश को हमने इस तरह लिखा है, तो हमाम को हम क्या लिखेंगे? अब आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, यूनिक कोड हमने बता रखा है कि जैसे अगर आर को हमने वन दे रखा है तो इसका मतलब क्या है, अगर इस वर्ड में हमारे पास आर में वन आएगा तो हम उसको वन दे देंगे। अब इसमें सबसे पहले हम एच देख लेते हैं, एच को हमने नाइन दे रखा है, तो क्या सबसे पहले हमारा कोड आएगा नाइन, ए, ए में हमने दे रखा है टू, टू, फिर इसी तरह के एम को थ्री, टू और three, nine two three two three, nine two three two three हमारा ऑप्शन ए अवेलेबल है, ठीक है। चलिए थर्टी थर्ड क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, आप इसको नोट कर लीजिएगा। रेड को अगर हमने सिक्स सेवन टू जीरो कर रखा है तो ग्रीन को हम क्या कोड करेंगे, ठीक है। तो इसमें कोई फ्रेंड्स अल्फ़ाबेटिकली वाला नहीं है, इसमें हमारा जो कहते हैं कि आपको अल्फ़ाबेटिकली पूरी सीरीज़ की नॉलेज होनी चाहिए कि आर कौन से अल्फ़ाबेट पर आता है, ठीक है ना, डी कौन से, जैसे डी हमारा फोर आता है ये आपको पता है, ठीक है ना। तो ऐसी इस तरीके से बाकी सबका आपका नॉलेज होना चाहिए। तो इसमें क्या करा है इन्होंने, तो अगर हम चलें तो जैसे आर हमारा क्या आता है आपका, R E D, R E D, R में हमने क्या किया, आर हमारा एटीन अल्फ़ाबेट है, ई हमारा फाइव है और फिर डी हमारा क्या है आपका, डी आपका फोर है। फिर इसमें क्या किया गया, सिक्स, आप देख रहे हैं उसको क्या लिखा गया है, सिक्स सेवन टू ज़ीरो, ठीक है। तो सिक्स सेवन टू ज़ीरो इसका मतलब क्या है कि कुछ इसमें हमने ऐड करा है क्योंकि कहीं ना कहीं, तो अगर हम इसको इसमें टू जोड़ दें तो ये सिक्स आ जाएगा, इसमें टू जोड़ दें तो कहीं ना कहीं ये सेवन आ जाएगा, और इसमें अगर हम कोई टू जोड़ देते हैं तो हमारा ट्वेंटी आ जाएगा। तो सिक्स सेवन टू ज़ीरो, ठीक है, ये कहीं ना कहीं ये कोड आ गया हमारा। अब अब बात आते हैं ग्रीन पे। तो अब देखिए आप फ्रेंड्स कोशिश करिए, देखिए नोटिस करिए हमने क्या किया, जो कोड आया फिर उसको रिवर्स कर दिया, ठीक है। तो इसी तरीके से हम ग्रीन का कोड बनाएंगे और फिर उसको हम क्या करेंगे, रिवर्स कर देंगे, ठीक है। चलिए तो अब सबसे पहले हम लिख लेते हैं ग्रीन। ग्रीन में हमारा सबसे पहले आता है जी सेवन पे आता है एटीन फाइव फाइव और फोर्टीन। फिर जैसे हमने एडिशन किया था टू का, सब जगह टू का एडिशन कर देंगे, हमारा रिजल्ट क्या आ जाएगा, nine twenty seven seven one six, ठीक है। अब हम इस कोड को रिवर्स कर देंगे तो रिवर्स करके क्या आएगा आंसर आपका, six one seven seven two zero और nine, six one one six one double seven two zero nine. तो सिक्स वन सबसे पहला आपका ऑप्शन है आपका सिक्स, मतलब बेसिकली ये रहा वन, मतलब सॉरी मैंने उसको सिक्स वन कर दिया, वो सिक्सटीन आना था, ठीक है ना, तो उसको करेक्ट कर लीजिएगा, sixteen double seven two zero nine हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए question number thirty four, if A is equal to one, fat is equal to twenty seven, तो फेथ क्या होगा। इसमें भी वही लॉजिक लगेगा फ्रेंड्स। सबसे पहले अगर हम कहें तो फैट को हम लिख लेंगे एफ, एफ का मतलब क्या हो गया सिक्स, ए का मतलब वन, टी का मतलब ट्वेंटी। तो फैट ट्वेंटी सेवन है, इसका मतलब क्या है, इन्होंने क्या करा, इसको सबमिशन कर दिया, ट्वेंटी सेवन आ गया। तो इसी तरह फेथ, फेथ कैसे लिखेंगे, फेथ में हम क्या लिखेंगे, इनके अल्फ़ाबेट लिख लेंगे, F for six, one, I for nine, T for twenty, उसके बाद एच आपका आ जाता है एट। क्या हम इसको जोड़ सकते हैं, हम इसको जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, ट्वेंटी, थर्टी, थर्टी सिक्स और फोर्टी फोर। तो क्या ये आंसर हमारा अवेलेबल है? यस, ए ऑप्शन अवेलेबल है। तो इस तरीके से हमने फ्रेंड्स थर्टी फोर तक कर लिए हैं। Thirty four, thirty five question discuss कर लेते हैं। थर्टी फाइव क्वेश्चन क्या कहता है, if brother is coded as this, sister is coded as this, तो बॉर्बर्स को हम कैसे लिखेंगे। ये भी फ्रेंड्स उसी तरीके से है जो अभी हमने हमाम वाला डिस्कस किया था। आप जो कोड दे रखा है उसी कोड को हम इसमें मेंशन कर देंगे तो हमारा सॉल्यूशन आ जाएगा। अगर मुझे लग, अगर आपको रिक्वायरमेंट है इस तरह की, क्योंकि हम इस तरह के काफ़ी सारे क्वेश्चन आगे डिस्कस करने जा रहे हैं, अगर आप इसी ट्रेंड से फॉलो करते हैं तो मैं सिंपली इस तरीके से हम कर सकते हैं। तो जैसे मैं आपको शुरू के तीन लेटर्स बता देता हूँ, बाकी आप कर लीजिएगा। B, B for two, O for O आपका है सिस्टर, ओ थर्ड लेटर आ रहा है फाइव, और फिर आर आ जाता है आपका, तो आर आ जाता है आपका फोर। तो टू फाइव फोर से हमारा जो अल्फ़ाबेट शुरू होगा, ठीक है ना। बाकी तो इसमें हो सकता है काफ़ी सारे सारे टू फाइव फोर से है, तो अगर आप उसको कंप्लीट करेंगे तो इसी तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको पूरा कोड बता देता हूँ, two five four two eight four nine, ये आप चाहें तो नोट कर सकते हैं, ये आपका आंसर अवेलेबल हो जाएगा। चलिए, क्योंकि इसमें फ्रेंड्स इसी तरीके से मैं अगर आपसे बोलूँ ना आगे डिस्कस जो भी हम करने जा रहे हैं, जैसे जो जो जिसमें डिफरेंस होगा वो मैं आपको खुद ही बता दूंगा। थर्टी सिक्स इसी तरीके से है, thirty seven, thirty eight, thirty nine, ठीक है, फोर्टी, फोर्टी क्वेश्चन भी इसी तरीके से है। तो अब जैसे रैंडम बेसिस में आपको करवा देता हूँ, कोई जैसे क्लॉक है, क्लॉक का three four two three five है, टाइम को ये है, तो मोटल कैसे लिखेंगे? तो अब मोटल के लिए टाइम का अल्फ़ाबेट है हमारा सेवन, ठीक है, seven two eight nine four. ये हमने कैसे लिया, ओ का हमने लिया टू, ठीक है, टी का हमने लिया एट और नाइन, ई का हमने लिया नाइन और एल का हमने लिया फोर। इस तरीके से हमने आंसर ले लिया। तो करिएगा फ्रेंड्स, अगर कोई इशू आता है तो आप मुझसे ये मत कहिएगा कि सर आपने ये सब चीज़ें छुड़वा दी है, मैंने छुड़वाया कुछ नहीं है फ्रेंड्स, ये बहुत इजी क्वेश्चन है, आप चाहें तो इसे कर सकते हैं और नहीं तो कोई भी इशू आता है तो आप मुझसे कमेंट करके आप उससे पूछ सकते हैं, ठीक है। जो भी कोई डिफरेंस होगा, अब जैसे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन मैं करवा देता हूँ आपको। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या कहता है, अगर name is written as four two five eight तो मीन कैसे लिखा जाएगा। बेसिकली ये क्या है, ये इसी का ही उल्टा है, तो बस अल्फ़ाबेट बदलने होंगे फाइव, ठीक है, फाइव एट टू फोर। तो सिंपली आप फाइव एट टू फोर को ऑप्शन, आपका ऑप्शन कहाँ अवेलेबल है, डी ऑप्शन अवेलेबल है, आप उसको देख सकते हैं, ठीक है ना। सिर्फ अल्फ़ाबेट्स का ही खेल है ये। चलिए, तो हाँ क्वेश्चन फोर्टी टू थोड़ा सा डिफरेंस है, मैं ये आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। क्या कहना चाहता है, गोल्ड अगर ये आई क्यू एन एफ है तो विंड को हम कैसे लिखेंगे, ठीक है। अब सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, जी के बाद अगर हम कहें तो एच आता है, यहाँ तो भाई आई दे रखा है, इसका मतलब क्या हुआ कि इन्होंने क्या किया, प्लस वन कर दिया, मतलब जी के बाद आई लिया, ठीक है। ऐसी ओ के बाद एम एन ओ, ओ के बाद क्या आता है पी क्यू, मतलब पी नहीं लिया, इसमें भी प्लस वन कर दिया। उसी तरीके से एक एक अल्फाबेट छोड़ते गए, तो उसी तरीके से हम अगर ये कोड डब्ल्यू पे विंड पे लगाते हैं तो डब्ल्यू एक्स, एक्स छोड़ देंगे, वाई आ जाएगा, आई के बाद जे छोड़ देंगे, के आ जाएगा, एन के बाद एम छोड़ देंगे, पी आ जाएगा, डी के बाद ई छोड़ देंगे, एफ आ जाएगा, तो वाई के पी एफ। तो ये कोड अवेलेबल है हमारा, वाई के पी एफ ए अवेलेबल है, ठीक है। ये थोड़ा सा डिफरेंस था इसलिए आपको लगेगा तो मैंने आपको करवा दिया।
चलिए तो अगर अब हम चेक करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, वो क्या कहता है, अगर रोज़ को आप लिखते हैं टी क्यू यू जी तो बिस्किट को आप कैसे लिखेंगे। आ, अब फ्रेंड्स अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं आर एस टी, अब इसमें भी आर एस नहीं आया, टी आ गया, एम एन ओ पी नहीं आया, क्यू आ गया, ई के बाद एफ नहीं आया, जी आ गया, तो वही प्लस वन कर दिया इन्होंने, तो वही हम इसमें लगाएंगे अपना बिस्किट पे। तो बिस्किट के बाद, अ, सी छोड़ देंगे, डी आ जाएगा, तो डी के यू ई डब्ल्यू के और आपका ये आ जाएगा वी, तो ये हमारा कोड बिस्किट का आ जाएगा। चलिए तो ये हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है आपका फोर्टी थर्ड क्वेश्चन। अब फ्रेंड्स इन्होंने क्या किया, कुछ लेटर और कोड डिजिट्स दे दिए हमारे को और उसके बाद ये कोड दे दिया, उसमें हम इन कोड को अप्लाई कर देंगे। जैसे जेड का अल्फ़ाबेट है सिक्स, ठीक है, डी का अल्फ़ाबेट है आपका वन, उसके बाद आर का अल्फ़ाबेट है आपका one two three four five, one two three four five two, उसके बाद सी है आपका लास्ट से थर्ड है सी, तो सी इसमें एट है, सी एट ले लिया हमने, वी ले लिया, वी फोर्थ अल्फ़ाबेट है तो फोर्थ सेवन ले लिया, ऐसी तरह एफ हमने ले लिया लास्ट सेकंड फाइव। तो ये जो कोड है हमारा फ्रेंड्स यही आंसर हो जाता है। तो इसमें हम चेक कर लेंगे six one two eight seven five. तो इस कोड को देखकर आप आगे के क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर जो मैंने आपको करवा दिया फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स सॉल्व कर सकते हैं इजीली, कोई इशू इसमें नहीं आएगा आपको। तो जिसमें इशू आने वाले हैं वो मैं आपको सॉल्व करवा देता हूँ। वो क्या कहता है, फोर्टी सेवन कहता है दिल्ली को अगर हमने कोड किया है दिस, तो बॉम्बे को हम क्या कोड करेंगे। ये थोड़ा सा कोड है, जैसे अगर आप देख रहे हैं इसमें क्या है, हम क्या बैक स्पेस चले गए जैसे, और बैक स्पेस भी कैसे गए हैं, जैसे डी के बाद सी आया पर फिर ई के बाद सी आ गया, इसका मतलब क्या हुआ, उसमें हमने माइनस टू कर दिया, तो minus one minus two minus three minus four minus five. कैसे, ई के बाद डी आता है पर ई के बाद सी है, एल के बाद, एल के बाद आपका क्या आता है, एल के बाद आता है आपका, एल के बाद आता है आपका के, तो के इधर आया नहीं, तो उसके बाद आपने क्या ले लिया, उसकी जगह आई ले लिया। तो इसी तरीके से हम उसको आगे सॉल्व करेंगे कि आई के बाद भी इन्होंने डी लिया है तो मतलब माइनस फाइव अल्फाबेट ले लिया। तो अब यही जो हमारा रिलेशन है इसको हम बॉम्बे पे अप्लाई करेंगे, तो बॉम्बे पे अप्लाई करेंगे तो हमारा क्या आंसर आ जाएगा, हम जरा चेक कर लेते हैं। बॉम्बे में भी माइनस वन, बी में माइनस वन ए किया तो ए, फिर ओ में हमने माइनस टू किया तो ओ में जब आप माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा आपका, आप खुद देखिए कि माइनस वन करते हैं तो ओ में जब आप माइनस वन करेंगे तो माइनस वन मतलब एन छोड़ देंगे, एन छोड़ देंगे तो उसके बाद क्या बचेगा, एम, एम आ जाएगा। इसी तरह माइनस थ्री माइनस टू तो करेंगे तो आप ए एम जे आपका ये why V S, तो ये हमारा कोड बन जाएगा। तो हम चेक कर लेते हैं हमारा कोड कौन सा आ रहा है इसमें, A M J X V S, ये हमारा बी कोड आ जाता है इसमें, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48। 48 सिंपल है, वही रिपल को हमने ये नंबर दे दिया, लाइफ को हमने ये नंबर दे दिया, तो पिलर को क्या है, तो इसी में से बेसिस से नंबर देखकर हम पिलर का बना देंगे three one double eight two six। कैसे आया? अ, जैसे हम देख रहे हैं P, P for stands for हमारा क्या नंबर करता है, पी, पी हमारा थर्ड अल्फ़ाबेट है जो कि 3 नंबर दे रखा है, तो हमने 3 ले लिया। इसी तरीके से बाकी नंबर लेकर हमने उसे सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो मैं आपका फ्रेंड्स प्रीशियस टाइम थोड़ा सा लेना नहीं चाह रहा, जो सिंपल क्वेश्चन है आप उसको अपने पास जब कॉपी में प्रैक्टिस करेंगे तो भी आप उसको सॉल्व कर लेंगे, नहीं तो फ्रेंड्स मैं तो हूँ ही आपके लिए, ठीक है। चलिए 49 क्वेश्चन क्या बोलता है, पालम को हमने कोड दे दिया 43, पालम को हमने कोड दे दिया 43, तो सेंटा क्रूज को हम क्या कोड देंगे? मतलब कहीं ना कहीं हमने पालम में जो अल्फ़ाबेट्स है उसको एडिशन किया है कहीं ना कहीं, तो पी 16 पर आ गया, ए 1 पर आ गया, फिर एल आ गया 12 पर, ए आ गया 1 पर, 13 आ गया आपका एम पर। हमने इनको जोड़ा तो ये आ गया 43। तो अच्छा, इन्होंने इस तरीके से 43 बना दिया। तो बस सेंटा क्रूज पे भी आप यही अप्लाई कर दीजिए। तो सेंटा क्रूज पर क्या आ जाएगा आपका 19 एस में आ जाता है आपका। इसमें फ्रेंड्स ये आपको पूरा ए से जेड तक का जो अल्फ़ाबेट्स है वो क्लियर होना चाहिए कि कौन से अल्फ़ाबेट्स कौन से पे आता है, अगर आपको स्पीड के साथ क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए हम सेंटा क्रूज को कैलकुलेट कर रहे थे, तो सेंटा क्रूज को कैलकुलेट करने के लिए 19 आ गया, प्लस 1 आ गया, प्लस 14 आ गया, फिर प्लस 20 आ गया, प्लस 1 आ गया, प्लस 3 आ गया, प्लस 18 आ गया, प्लस 21 आ गया, प्लस 26 आ गया। इनको ऐड करेंगे हमारा तो ये 123 टोटल आ जाता है। तो हमारा ये ऑप्शन अवेलेबल है ए, ठीक है। चलिए तो ये हमारा 49 क्वेश्चन तक यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अब इसी को ही देख के आप अपना, आपको ये कोड दे दिया ऊपर, ठीक है। अब इसी कोड से, ये जो कोड है आपको इसमें अल्फ़ाबेट बनाना होगा। आप सिंपली इस कोड को जब उसमें अप्लाई करेंगे तो आप अपना अल्फ़ाबेट चूज़ कर सकते हैं। ओ सॉरी, आई थिंक इसका तो कोड आपको यही दे रखा है यहाँ पर, ठीक है ना। तो इसी में ही आप ये कोड अप्लाई कर दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 51, ये थोड़ा सा फ्रेंड्स अच्छा क्वेश्चन है, तो इसको हम अच्छे से डिस्कस करते हैं। कहता है 256 को हमने लिखा यू आर गुड, 637 को हमने लिखा वी आर बैड, 358 को लिखा हमने गुड एंड बैड, ठीक है। तो कहता है एंड को हम किस तरीके से लिखें। अभी मैं जितना समझ पा रहा हूँ आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल भी समझ में नहीं आया होगा। चलिए मैं हम इसको लिखकर सॉल्व करते हैं। चलिए तो लिखकर कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे अगर मैं लिखता हूँ आपसे two fifty five, two fifty six, two fifty six को क्या लिखा, यू आर गुड, ठीक है। अभी मैं सिंपल तरीके से लिख रहा हूँ, आप इसको पूरा पूरा लिखिएगा। 637 को हमने लिखा वी आर बैड। थर्ड है 358, जिसको हमने क्या लिखा, गुड एंड, ये आर ले लीजिएगा कभी आप कंफ्यूज हो जाएं, ठीक है, और बैड, ठीक है। अब फ्रेंड्स इसको देखिए सॉल्व करने का क्या टेक्निक होता है। आप देख रहे हैं फ्रेंड्स यहाँ भी बैड कॉमन आ रहा है और नीचे भी बैड कॉमन आ रहा है, और ये दो अल्फाबेट दे रखे हैं, मतलब इसमें कोई एक ऐसा लेटर होगा जो कॉमन होगा। तो क्या देख रहे हैं, क्या आप 3 कॉमन देख रहे हैं? तो इसका मतलब क्या हो गया, हमारा जो बैड वर्ड है आप एक जगह लिख लीजिए bad is equal to 3, हम यहाँ पर इसको काट देते हैं। चलिए उसके बाद हम कॉमन, दूसरा कॉमन देखते हैं। आप एक वर्ड देख रहे हैं गुड, क्योंकि हमारे को फ्रेंड एंड निकालना है, तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं गुड भी कॉमन आ रहा है। तो थर्ड और फर्स्ट सीरीज में क्या कॉमन आ रहा है, 5 कॉमन आ रहा है। चलिए तो 5 कॉमन आ रहा है तो हम इसको काट देते हैं 5 को, तो गुड से गुड कट गया, मतलब एंड जो बचा हमारा 8 अल्फाबेट बचा, तो कहीं ना कहीं एंड 8 से रिलेट कर रहा है। अब इसको मैं हटा देता हूँ आपका, तो क्या आ जाता है आपका एंड, एंड को रिप्रेजेंट करता है आपका 8 को। तो इस तरीके से थोड़ा सा हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसको इस तरीके से आप सॉल्व करिएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हमारी फ्रेंड्स जो कोडिंग डिकोडिंग की सारी प्रॉब्लम्स हैं वो ख़त्म हो गई हैं, ठीक है। अ, वीडियो लंबा तो नहीं बना है, चलिए मैं इसी में ही फिर आपका ये find odd man out series भी डिस्कस कर लेता हूँ आपके साथ, ठीक है। तो इसमें, अ, फ्रेंड्स बेसिकली हमारे क्या होता है इसमें कि एक अल्फ़ाबेट होता है हमारा जो कि आपका odd man out होता है। Odd man out का क्या मतलब हुआ कि वो अल्फ़ाबेट मतलब वो उस सीरीज से बिल्कुल अलग चल रहा है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम 52 से सॉल्व, अ, सॉल्व करना शुरू करते हैं। आप on the face of it ही इसको बता देंगे कि ये इसमें क्या होगा सर, ठीक है। चलिए 357 अगर, अ, आप देख रहे हैं इसमें तो फ्रेंड्स प्लस टू का एडिशन चला आ रहा है, ठीक है। अब आप इसे चेक कर लीजिए, 3 में 2 जोड़े 5 आ गया, 5 में 2 जोड़े 7 आ गया, 7 में 2 जोड़े 9, अरे नहीं 9 तो आया ही नहीं, तो इसका मतलब क्या होगा 15 हमारा ऑड वन आउट हो गया, इसको हमने टिक कर दिया बस। तो इसी तरह से 53 क्वेश्चन देख लेते हैं, 10 14 16 18 23 24 26। तो अब इसमें क्या आ रहा है फ्रेंड्स, इसमें भी अगर हम देखें तो plus four plus two plus two but plus five, इसमें ऐसा कुछ भी हमारे को नहीं देखना होगा, सिर्फ बेसिकली ये डिफरेंस क्या है, सारे नंबर्स आपके इवन हैं और एक 23 है जो आपका ऑड नंबर है, तो उसे आपने कर लिया, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि सब में ही सीक्वेंस बनानी होती है, मैं ये चेक भी करता, आपको चेक कर रहा था कि आप उसको क्या सिर्फ सीरीज़ के पैटर्न से ही देख रहे हैं या फिर आप अपना इस तरीके से ही अपना एप्लीकेशन माइंड चला रहे हैं। चलिए अब इसमें लगाइए फ्रेंड्स एप्लीकेशन अपना 1 4 9, कहीं ना कहीं फिर वही वाली बात आ गई, मैंने आपको बताया था इसमें कहीं ना कहीं हमारे को स्क्वायर का महसूस हो रहा है। अगर हमारे को नॉलेज है कि 2 का स्क्वायर या 3 का स्क्वायर क्या होता है, तो उसमें हम अगर अप्लाई करते हैं तो 1 का स्क्वायर, 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, बट 24 तो किसी का स्क्वायर होता ही नहीं है, तो कहीं ना कहीं ये हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 55 डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 55 में बोलता है 41, 43, अ, अच्छा forty three, forty seven, fifty three, sixty one, seventy one, seventy three, seventy five, मतलब इसमें क्या आ रहा है हमारा टू टू का गैप आ रहा है। या आप इसको अगर और तरीके से भी देख रहे हैं तो ये सारे प्राइम नंबर्स हैं फ्रेंड्स एक्सेप्ट सेवेंटी फाइव, ठीक है ना। सारे नंबर प्राइम नंबर्स वो होते हैं जो सिर्फ अपने से या फिर वन से डिविजिबल होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स अब बात करते हैं। अब इसमें भी आपको महसूस होने लगा होगा फ्रेंड्स, अब तो I think कि अब हम स्क्वायर्स की बात कर रहे हैं तो अब आप खुद ही चूज करके देख लेंगे कि हाँ सर सेवेंटी थ्री इसमें स्क्वायर है नहीं, तो हम उसको odd one out कर देंगे, ये आपका odd one out आ जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन डिस्कस कर लेते हैं। फिफ्टी सेवन में क्या बोलता है आपका, फिफ्टी सेवन में आप देख रहे हैं ट्रेडिशन वही प्लस थ्री प्लस सिक्स, नहीं सॉरी फोर के बाद नाइन आ गया आपका, प्लस फाइव का डिफरेंस आ गया, हाँ फाइव, हाँ प्लस I think five का डिफरेंस आ गया, यस हाँ, तो आपका ये थ्री का डिफरेंस आ गया, फिर फाइव का डिफरेंस आ गया, फिर आपका सेवन का डिफरेंस आ गया, फिर आपका ये इसी तरीके से डिफरेंस आपका बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो आप इसमें अब लगाइए कौन सा एप्लीकेशन है कि आपका जिसमें ये कैरी आउट नहीं हो रहा है, तो बताइए सोच के एक बार, लगाइए अपना दिमाग भी, किसमें आपको इसको लगता है कि नहीं होगा ये। तो फ्रेंड्स सही आंसर नाइनटीन है इसका, क्योंकि उसमें एक भी ट्रेड सेवन फिफ्टीन के बाद नाइनटीन नहीं आता, ठीक है ना, तो वो गलत हो गया, odd one out हो गया। अब इसमें हम ऑप्शन देख लेते हैं अपना, ये हमारा गलत आ रहा है, ठीक है। चलिए फिफ्टी एट, फिफ्टी एट क्वेश्चन क्या कहता है आपका, फिफ्टी एट कहता है आपका one five fourteen thirty forty nine fifty five और उसके बाद आ जाता है आपका नाइन्टी वन, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अगर हम देख रहे हैं तो डिफरेंस, डिफरेंस फोर का आ रहा है, बट जो डिफरेंस है फोर का, फिर प्लस नाइन का, प्लस सिक्सटीन का, उसके बाद प्लस नाइनटीन का, तो हमारे को इसमें कोई हमारे को ट्रेंड महसूस नहीं हो रहा। बट अगर आप देखें तो सारे नंबर आपका अवेलेबल हैं एक्सेप्ट फोर्टी नाइन, ठीक है, तो उसको हम टिक कर देंगे। चलिए हम हमारी।